श्रीनगर मुठ बेड में मारे गे डोक्टर की पतनी एक साल की बेटी के साथ इंसाफ मांग रही है उसने कहा कि पती आतंकी था तो सबूत दो श्रीनगर में 15 नुवंबर की शाम को हुए एंकाउंटर में चार लोगों की मौत हो गई मारे जाने वाले लोगों में एक का नाम डोक्टर मुदसिर गुल था पुलीस के मताबिक डोक्टर गुल आतंक वादियों के लिए ओवर ग्राउंड वरकर का काम कर रहा था लेकिन गुल की फैमिली इस बात को नकार रही है हलंकि जम्मू कश्मीर के उपर राजयपाल मनोज सिन्ना ने अब इस एनकाउंटर की जाच के आदेश दे दिये हैं उन्होंने कहा कि किसी के साथ नाइंसाफी नहीं की जाएगी एनकाउंटर के विरोध में शिरिनगर की प्रेस कलोनी में दो दिन से डोक्टर गुल की फैमिली और दूसरे कश्मीरी परदशन कर रही है इनमें गुल की एक साल की बेटी भी शामिल है जो पिता की फोटो हाथ में लियोए बाबा बाबा पुकार रही है उसे नहीं पता कि उस पर क्या मुसीबत तूटी है एनकाउंटर के बाद ही पुलिस ने डोक्टर गुल समय सभी आतंकियों की बोडी दफना दे थी परदशन कारियों में शामिल डेंटिश डोक्टर गुल की पतनी हुमेरा की आँखों के आँसू सूखने का नाम नहीं ले रहे वो कहती है कि हमें इनसाफ दिलाए मेरी बेटी अपने बाबा को बार बार पूछ रही है मेरे तीन बच्चों के साथ इनसाफ के जिये और मेरे बच्चों को भी मार दीजिए